हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए ओल्ड फ़ैशन कुर्ती को न्यू फ़ैशन में चेंज करने का तरीका लेके आए। तो यहाँ पर हमारे पास ये फ्रॉक सूट था जो कि काफ़ी पुराना हो चुका है। अभी हमें इसे आजकल जो शॉर्ट कुर्तियाँ चली है उसमें रिमूव करना है। तो यहाँ पर हमने इसे ऊपर का पार्ट इसका निकाल दिया है और जो नीचे का घेरा है उसमें से हम कुर्ती का सेट बनाएँगे, शॉर्ट कुर्ती को। तो यहाँ पर हमने निशान लगा रही हैं कुर्ती के लिए। जितना भी हमारा मेजरमेंट है उस हिसाब से हमने साढ़े सात साढ़े आठ इंच हमने तीरा रखा हुआ है और नीचे भी आर्म होल भी हमने साढ़े आठ इंच रख लिया है और लंबी सी लाइन खींचते हुए यहाँ पर दोनों निशानों को आपस में मिलाते हुए यहाँ पर हमने एक बॉक्स बना लिया है। तो अब हमने लगाएंगे चेस्ट का नाप। जो चेस्ट हमारी यहाँ पर दस चालीस इंच की है तो उसमें हमने एक्स्ट्रा रखा हुआ है, तो आधा इंच हम बढ़ा के रखेंगे क्योंकि ये जो शॉर्ट कुर्ती है ये थोड़ा लूज में पहनी जाती हैं, तो उसी हिसाब से हम निशान लगाएंगे। जितना भी हमारा मेजरमेंट होगा उसमें हम एक इंच ज़्यादा करके हमने पूरे में निशान लगा लिया है। अब उसी निशान में हमने मार्क कर लिया है। अब उसी में हमने कटिंग कर लेनी है। अब यहाँ पे जो नीचे का घेरा है वो हमारा बराबर नहीं आ रहा है क्योंकि इसमें राउंड शेप है जो फ्रॉक सूट है, तो उसको भी हम उसी के बराबर ही रहने देंगे, राउंड ही रहने देंगे, उसे हम चेंज नहीं करेंगे क्योंकि वो भी अच्छा ही लगेगा। तो यहाँ पर हमने आर्म होल का भी शेप दे दिया है। तो आर्म होल का शेप देने के बाद अब हमने कुर्ती को कट कर लेना है। तो इस तरीके से हमने कुर्ती की कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद अब हम यहाँ पर नेक की भी कटिंग कर लेंगे। नेक हम यहाँ पर ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे और जो मार्क किए थे हमने उसमें हमने कट लगा लेने हैं ताकि ये दूसरी ओर भी हमें दिखाई दें। तो यहाँ पर हमने नेक का निशान लगा लगाने के लिए पौने तीन इंच पर निशान लगाया है और नीचे को भी हमने ते, तीन तीन इंच ही नेक रखा हुआ है। ये हमारा बैक नेक हुआ और फ्रंट की ओर हम पाँच साढ़े पाँच इंच का नेक रखेंगे। अब इसमें से हमने बैक काट बैक पार्ट को अलग करके फ्रंट पार्ट में छटाई कर लेनी है। फ्रंट पार्ट में हमने नेक को भी गहराई देनी है, बैक पार्ट से दो इंच और नीचे को गहराई देनी है और ऊपर शोल्डर में भी हमने पौना इंच जितना शोल्डर डाउन करना होगा यहाँ से।
तो देखिए यहाँ से पौना इंच शोल्डर डाउन किया और किनारे से भी आर्म होल की हमने छटाई कर लेनी है। तो इस प्रकार से हमने कुर्ती की कटिंग कर ली है। कुर्ती की कटिंग हमारी पूरी हुई। तो अब बचा हुआ जो कपड़ा था एक्स्ट्रा उसमें से हम देखिए इस तरीके से फोल्ड करेंगे और बाजू की कटिंग करेंगे। तो बाजू की कटिंग करने के लिए हमने जितना हमने नाप चाहिए, हमें जितने उतनी लंबाई में हमने नाप ले लेना है। नीचे से इसमें भी राउंड शेप आ रहा है। इसमें जो बाजू है उसे भी हम राउंड शेप में ही बना देंगे। वो भी बाजू अच्छे ही लगते हैं, उसी शेप में हमने बाजू को बना देना है। तो इस तरह से हमने नाप तो लगा लिया है, लेकिन हमारी जो बाजू की लंबाई है वो काफ़ी कम आ रही है। तो इस वजह से हमने अब यहाँ पर जो बाजू की लंबाई थोड़ा ऊपर से हम इसको कट कर लेंगे, उसी निशान के हिसाब से जो हमने नीचे निशान लगाया है उसी निशान के हिसाब से हमने नीचे ज़्यादा कट कर लेना है। थोड़ा ऊपर से हम इसे कट कर लेंगे, जिससे कि बाजू की लंबाई हमारी बढ़ जाएगी। तो इस तरीके से हमने कट कर लिया है। आप साइड से हमारा कपड़ा ऊपर की ओर कम पड़ रहा है तो हम यहाँ पर जोड़ लगा लेंगे। हल्का सा यहाँ पर इस साइड को हमने जोड़ लगा लेना है। नीचे को कपड़ा हमारा चौड़ा है, ऊपर को कम है, तो ऊपर को हमने जोड़ लगा लेना है। इस तरीके से यहाँ पर ये देखिए ऐसे कपड़े को ज्वाइन करके हम इसमें जोड़ लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमारी कटिंग लगभग पूरी हो चुकी है। अब हम चलते हैं स्टिचिंग की ओर। तो अब हम स्टिचिंग में आ गए हैं। हमने नेक तैयार कर, करना शुरू कर दिया है। हमने सबसे पहले हमने जो बैक का नेक है उसे रेडी कर लिया है। आड़ी पट्टी हमने काट के रखी हुई थी, तो उसी से हमने नेक को पैक कर लिया है। तो अब हमने फ्रंट की नेक की भी पट्टी लगा ली है। तो यहाँ पर हमने फ्रंट का नेक भी रेडी कर लिया है। तो अब बैक और फ्रंट दोनों पार्ट दोनों पार्ट का सीधी साइड अंदर की ओर करते हुए शोल्डर को ज्वाइन कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने शोल्डर भी जॉइंट कर लिए हैं। शोल्डर जॉइंट करने के बाद कपड़े को हमने सीधा रखना है और जो बाजू में हमने कट पे जोड़ बना, बनाए थे उसे हमने जोड़ लेना है। तो जोड़ लगाने के बाद बाजू को अब हम शोल्डर से जॉइंट कर लेंगे। बीच सेंट बाजू का भी हमने सेंटर लिखाना और सूट में भी हमने जो आर्म होल है उसका शोल्डर, उसका सेंटर निकालते हुए दोनों को आपस में इस तरीके से जोड़ लिया है। तो एक बाजू को हमने जोड़ लिया है, उसी तरीके से हमने दूसरे वाले बाजू को भी जोड़ लेना है।
तो यहाँ पर हमने बाजू को भी जॉइंट कर लिया है। अब हमने साइड से बाजू से फिटिंग की सिलाई लगा, लगाना शुरू करना है और नीचे तक लगा देना है। देखिए, इस प्रकार से आपको वीडियो में दिख रहा है। तो यहाँ पर हमने पूरे में एक साइड को फिटिंग की सिलाई लगा ली है और नीचे ऊपर दोनों पक्का कर लिया है। तो अब इसी तरीके से हमने दूसरी ओर भी फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए दोनों ओर से हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली है। फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद अब हमने जो नीचे चाक है हमारी उसे फोल्ड कर लेना है। ये कुर्ती हमारी नीचे से तो फोल्ड थी, सिर्फ हमने साइड का कप, कपड़ा ही फोल्ड करना है। नीचे घेरे में ये ऑलरेडी फोल्ड थी, उससे हम ज़्यादा फोल्ड नहीं करेंगे और उसे खोलेंगे भी नहीं, वैसा ही रहने देंगे। तो इस तरीके से हमारी जो कुर्ती है वो एकदम से बन के रेडी हो गई। जो हमारा पुराना फ्रॉक सूट था वो काफ़ी पुराना मॉडल हो चुका था, तो उसको हमने न्यू डिज़ाइन में कन्वर्ट कर दिया है। तो आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर।